नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार के कई जिलों में पर्यटन की असीम संभावनाएं हैं, क्योंकि जिला कोई भी हो, अगर पर्यटन के लिहाज से विकसित होने योग्य है तो बिहार सरकार जरूर वहां के पर्यटन स्थलों को विकसित करने की पहल करती है। इसी कड़ी में अब बिहार के एक और जिले को आने वाले समय में पर्यटकों के लिए खास बनाया जा रहा है। यह जिला है बिहार का मुंगेर जिला, जिसे आप में से कई लोग Yognagri के नाम से भी जानते होंगे। यही वो जगह है जहां पर आने वाले दिनों में Ganga की स्वच्छ हवाओं के बीच सुबह शाम सैर किया जा सकेगा। आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में दो पल की राहत आपको इस जगह पे जरूर मिलेगी। केंद्र सरकार की तरफ से चलाए जा रहे Namami Gange योजना के बारे में तो आपने सुना ही होगा। Ganga को स्वच्छ बनाने के लिए ही केंद्र सरकार ने इस योजना की शुरुआत की थी। इसी योजना के माध्यम से मुंगेर जिले के शहरी क्षेत्र के 12 Ganga घाटों पर मुंबई के मरीन ड्राइव की तर्ज पर रिवर फ्रंट का निर्माण होने वाला है। अब आप ये पूछेंगे कि वैसे तो कई योजनाएं हैं जिसका संचालन पन्नों में तो हो ही रहा है, लेकिन हकीकत उससे ठीक उलट है। ऐसे में इस योजना को लेकर हम इतने निश्चित कैसे हैं? तो हम आपको बता दें कि रिवर फ्रंट बनाने की योजना को हवा तब मिली जब दो सप्ताह पहले ही पूर्व केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने जिलाधिकारियों से इसकी जानकारी ली थी। इस योजना के तहत Ganga घाटों के सौंदर्यीकरण का काम शुरू हो चुका है और बबुआ घाट और दोमठा घाट पर सीढ़ी निर्माण के साथ ही इन घाटों के अप्रोच पथ को बनाने का काम भी कर दिया गया है, लेकिन तकनीकी कारणों से ही योजना पर अभी पूर्ण विराम लगाया गया है। खबरों की माने तो फिर से इसके लिए प्रशासनिक कवायद को शुरू कर दिया गया है। दरअसल 4 दिसंबर को मुंगेर आगमन पर भारत सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने इस योजना को लेकर जिला प्रशासन की तरफ से किए जा रहे कवायद की जानकारी डीएम से ली और इस काम में गति लाने का निर्देश दिया था। इससे पहले रिवर फ्रंट के निर्माण का आदेश राजधानी पटना में दिया गया था, जिसके बाद अब इसकी शुरुआत मुंगेर में भी होने वाली है। इसको लेकर शहर के 12 Ganga घाटों का चयन किया गया है। रिवर फ्रंट योजना के तहत Ganga घाट के करीब पैदल पथ और खूबसूरत पार्क बनाए जाएंगे। योजना के प्रथम चरण में शहर के Ganga घाटों को एक दूसरे से जोड़ा जाएगा। घाट किनारे ट्रैक का विस्तार होगा। इसमें शहर के अलावा गांव के घाटों को भी जोड़ा जाएगा।
अब आइए आपको बताते हैं कि इस रिवर फ्रंट के बन जाने से Ganga नदी के किनारों पर हरियाली के साथ साथ वॉकिंग ट्रैक का निर्माण होना है। यहाँ घूमने आने वालों के बैठने के लिए बेंच भी लगाई जाएगी। नदी किनारे पौधारोपण किया जाएगा। पर्यावरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से हरियाली विकसित की जाएगी। वॉकिंग ट्रैक के किनारे लाइटें लगाई जाएंगी। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए लेजर और वाटर स्क्रीन शो भी होगा। फूड क्रिमोटेरिया, रोशनी और अप्रोच पथ का निर्माण भी होना है, जिससे आने वाले समय में पर्यटन को भी खूब बढ़ावा मिलेगा। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।